Hello friend and family, welcome back to my cooking channel. So friend, जब भी कुछ आपको हल्का बनाना हो और झटपट से tasty नाश्ता बनाना हो तो आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये बहुत ही कम समय में झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और इसकी खास बात यह है कि ये बहुत ही लंबा समय तक सॉफ्ट बना रहता है। अगर आपको बच्चों को टिफ़िन में देना हो या हस्बैंड के टिफ़िन देना हो तो आप इसे दे सकते हैं। दोनों खुशी खुशी अपना टिफ़िन फिनिश करके आएंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले छोटी सी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन जरूर क्लिक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सबसे पहले इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे एक कप गेहूं के आटे। तो हम पूरा हेल्दी नाश्ता बनाएंगे, वो भी कम तेल मसालों के साथ। और इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच बेसन। अब इसमें हम डाल देंगे कटी हुई बारीक हरी धनिया। अगर आपके पास है तो डाल दीजिए, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं आप। इसे मैं थोड़ा सा सल्ट डाल देंगे, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके हम एक थिक बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम बैटर बना रहे हैं, अच्छे से बना लेंगे बैटर को। तो यहाँ पर देखिए हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब चलिए चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ पर हमने लिया है पैन। पैन में डालेंगे सरसों के तेल। तो आप यहाँ पर बटर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर तेल हमने डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच राई। राई को चटक जाने देंगे और एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को भी चटक जाने देंगे। राई और जीरा दोनों अच्छे से क्रैक हो गए हैं। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर ले ताकि तेल के अंदर तक फ्लेवर आ जाए इसका। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हम शिमला मिर्ची बारीक कटी हुई, बारीक चॉप शिमला मिर्ची भी डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी कद्दूकस की हुई गाजर और तीन से चार हरी मिर्च डाल देंगे। यहाँ पर आप अपने तीखा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कम ही तीखा रखेंगे। और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे इसमें। और इसे अच्छे से एक मिनट के लिए हम इसको भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। थोड़े से हमारे सब्जियां सौते हो जाए उतने ही भूनेंगे, बस इसका क्रंच ना जाना चाहिए। बस हमने सब्जियों को अच्छे से भून लेना है, बस एक मिनट के लिए इसको ही भूनना है। तो सब्जी हमारी भून गई है। अब इसको सारी सब्जियां को हम जो भुने थे उसको डाल देंगे इस बेटर में।
अब क्या करेंगे ना फ्रेंड, इसको हम अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे। अभी हमारा बेटर गाढ़ा है तो इसको हमें जैसे डोसे बनाते हैं ना, उससे पतला रखना है बेटर को। इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली रहती है, तभी पतली पतली बनती है ये, नहीं तो गाढ़े रहेगी तो थोड़ी मोटी मोटी बनेगी। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर ले। अगर आपको गाढ़ा लग रहा है तो इसमें पानी डालें। पानी के अलावा इसमें और कुछ नहीं डलता है, बस सब्जियाँ और आटे। तो यहाँ पर देखिए हमने बेटर को रेडी कर लिया है। अभी ये गाढ़ा है, बहुत ही गाढ़ा है। इसमें थोड़े से पानी डालकर और मिक्स करेंगे हम। देख सकते हैं आप इसकी थिकनेस अभी बहुत गाढ़ी है। तो थोड़ी थोड़ी पानी डालकर मिक्स करें कि ज़्यादा पतला भी ना हो। तो यहाँ पर बेटर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। तब चलिए यहाँ पर हम लिए हैं एक नॉन स्टिक पैन। आप तवा ले लो, पैन ले लो, कुछ भी ले लो। तो ये हमारा डोसे वाला तवा है। अब इस पे डाल के हम पतले पतले इसको फैलाएँगे चीले की तरह। जैसे चीला बनाते हैं ना फ्रेंड, वैसे पतले पतले इसको हम फैला देंगे। जितना पतला हो सके उतना पतला आप फैलाएँ तो बहुत अच्छा बनता है और tasty बनता है। और ये नाश्ता बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाता है और इसमें सारी सब्जियाँ रहती है और बच्चे भी बड़े खुशी से खा लेते हैं क्योंकि इसमें सब्जियाँ होती है। ऐसे सब्जियाँ खिलाएँगे तो बच्चे उतना खाते नहीं हैं सब्जियाँ। तो इसमें मिक्स रहता है, मान लो कि सुबह के नाश्ते में फुल मेल तैयार हो जाता है इसमें। तो देखिए इसको हम अच्छे से पतले से फैलाएँगे और इसे फैलाने के बाद ना जब ऊपर से ड्राई होने लगेगा ना तो हम इसमें फिर से ऊपर से तेल लगा देंगे।
और जब।
तो यहाँ पर देखिए हमने तेल लगा दिया है। अब एक साइड से अच्छे से सिक गया है, अब इसे हम पलट लेंगे और दूसरे साइड से भी सिकने देंगे। यहाँ पर हम अभी सिक रहा है हमारा दूसरे साइड से, तब तक हम इस पर थोड़ी सी यहाँ पर मेरे पास चीज़ है तो मैं चीज़ डाल रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, पर इसे चीज़ डाल देते हैं, थोड़े बच्चे और ही मन से खाते हैं, तो इसलिए हमने इस पर थोड़ी सी चीज़ कद्दूकस करके डाल दिया है, ग्रेट कर दिया है। अब इसको हम थोड़ा सा इसे पलट देंगे और दोनों साइड से अच्छे से सेंक लेंगे कि ताकि हमारा चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। तब तक सेकेंगे जब तक हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए हमने इसे उलटते पुलटते अच्छे से सेक लिया है। तो सारे चिले इस नाश्ते को हम ऐसे ही सेक लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप आटे में चार बन गया है हमारा। और ये देखिए कितना अच्छा और कितना देखने में सुंदर दिख रहा है। और ये देखिए अभी ये नाश्ता बहुत गर्म है और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। आप कितना देर भी रख लो, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। ऐसे रोज़ रोज़ हम पराठे पूड़ियाँ बच्चों को देते हैं, कभी-कभी हेल्दी भी नाश्ता देते हैं, तो बच्चे ऐसे देंगे तो बच्चे बड़े मन से खाते हैं।
और ये लीजिए, हमारा गर्मा गर्म हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनके रेडी हो गया है। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे, रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ऑल पे प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन।